नमर नाइन दोस्तों स्टूपिड लोगों का जिकर हो रहा हो और टिक टॉक का नाम नाई ये भला कैसे हो सकता है इस प्लैटफॉम ने सिर्फ यंग जेनरेशन कोई नहीं बलकि चंगे बले बाबों को भी इंसानियत के दाएरे से बाहर निकाल दिया है एन एनिवे अगर डा जाग गई और इसने मुबाइल का कैमरा ओन करके टिक टॉक वीडियो बनाना शुरू कर दी इसके डांस को देकर तो ऐसा लग रहा था जैसी ये गाड नहीं बलकि हुसन की देवी कश्माला हो आप सबको तो पता नहीं है इस वीडियो को देकर तो किसी का भी इंसानियत पर बाइक्स में पेटरोल डलवाते हैं लेकिन अकसर ऐसा होता है कि इनके इलावा भी पेटरोल की जरुद पढ़ जाती है ऐसी सिच्वेशन में किसी प्लास्टिक गैलन या बॉटल में पेटरोल लिया जाता है पर ये जो शक्सा आप दिख रहे हैं इसने तो पेटरोल बाय क करने का निया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम कर दिया जब इसे कोई कंटेनर और बॉटल नहीं मिली तो ये पेटरोल डालने के लिए किचन के बरतन ले आया और सिर्फ एक दो नहीं बलकि इस शैंपू ने दरजन से भी ज़्यादा डौंगे पेटरोल से भर लिये इसने हार एक बरतन में बड़ी एहतियाद से पेटरोल डाला ताकि कोई भी बरतन इस सादत से महरून ना हो सके वेल आज अगर आइंस्टाइन जिन्दा होता तो इस शक्स को देकर दुबारा मर जाता नमबर सेवन दोस्तो आप सब इंटरनेट पर लाइफ हैक वीडियोस देखते रहते होंगे इन वीडियोस में मुक्तलिफ प्रॉब्लम्स का सिंबल सलूशन सिखाया जाता है लेकिन जब कोई अनेक्सपिरियंस्ट बंदा ऐसी वीडियोस बनाना शुरू कर दी तो वो सलू टेप ली और इसे दाख पर लगाकर जोर से खेंशना शुरू कर दिया ताकि वो चीज़ टेप के साथ उतर जाए इसकी पहली कुशिश नाकाम हो गई और दाख वहीं का वहीं रहा पिर इसने दुबारा कुशिश की पर बात नहीं बने कई दफ़ा जब जुगार नहीं वेल इसका ये लाइफ हैक तो बुरी तरह फेल हो गया नमर 6 दूस्तो आप सबने अट लीस्ट एक दफ़ा तुरकिश आईस क्रीम मैन देखा होगा ये लोग आईस क्रीम से बहुत जबरदस ट्रिक्स परफॉर्म करते हैं लोग इन से आईस क्रीम को पकड़ने की कोशिश करते हैं लेकिन पकड़ नहीं पाते इसके लावा कई बार तो वो पूरी आईस क्रीम निकाल कर एक ही कोन पर रख देते हैं ये तुरकिश लोग वाकिए में बहुत टैलेंड़ हैं लेकिन क्या हो अगर ये काम चाइना में शुरू हो जाए ये जो चिंग पॉंग आप देख रहे हैं इसने तुरकिश आईस क्र पी करके चाइना के अंदर ये अपनी दुकान बना ली ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें ये आईस क्रीम वाला ट्रिक परफॉर्म करने की कोशिश कर रहा था इसने लेडी को कौन पकड़ाई और इसे इंप्रेस करने के लिए सारी आईस क्रीम निकाल कर कौन पर पर अनफॉर्शनेटली ये आईस क्रीम इसी की तरह दो नंबर थी जब ये इसे वापस रखने लगा तो सारी आईस क्रीम नीचे गिर गई ये सीन वाके ही में देखने लाइक था नंबर फाइव दुस्तो बॉडी बिल्डिंग दुनिया के सबसे टफ कामों में से एक है लोग डेली जिम जाकर गंटो एक्सरसाइस करते हैं ताकि लोगों को इंप्रेस कर सकें लेकिन हर किसी को बॉडी बिल्डिंग रास नहीं आती ये जो लड़का आप दीख रहे हैं इसने जिम जॉइन की और चार दिन के बाद इसे लगा कि माइक टाइसन बन चुका है ये टॉलेट में जाकर अपनी बॉडी और बॉक्सिंग की वीडियो बनाना शुरू हो गया नॉर्मली लोग रिंग में बॉक्सिंग करते हैं लेकिन इसे टॉलेट निंजा बनना था य आप बन्दा टॉलेट में जाकर बॉसली बनने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो होगा ही ये एक्सपेरियंस सच में पेनफुल था नमर फूर दूस्तों कर ट्रांसपोर्ट की बात करें तो चीजों को एक जगा से दूसरी जगा लेकर जाना आसान काम नहीं होता खास कर कि जब कोई समान साइज में बड़ा हो तो इसे ट्रांसपोर्ट करना काफी मुश्किल होता है लेकिन कुछ लोग इस काम को एक अलग ही लेवल पर ले जाते हैं ये जो वीडियो आप दिख रहे हैं इसमें एक अंकल कार पर यूज कारपेट ट्रांसपोर्ट कर रहे थी वैसे तो ये कारपेट कार में नहीं आती थी लेकिन इन्होंने डिगी खोल कर इसे अंदर रखा और मजबूती के लिए इसके उपर लेड गए वैसे अंकल ने चुतो सच में प्रो है सिर्फ इतना ही नहीं कुछ लोगों को दो चीजें ट्रांसपोर्ट करने के लिए गाड़ी की भी जरूरत नहीं होती ये लोग साइकल को ही खोता रेड़ी बना लेते हैं ये जो वडियो आप देख रहे हैं इसने एक शक साइकल पर सोफा ट्रांसप कर लेगा नंबर त्री दूस्तों कहते हैं कि जैसे जैसे उमर बढ़ती है बंदे में शौराना शुरू हो जाता है और वो बुजरुक बन जाता है पर कुछ लोग बुढ़ापे में भी मस्तियों से बाज नहीं आते ये जो अंकल आप देख रहे हैं ये पूल की एक साइड से दूसरी साइड पर जम्प मार कर जाना चाते थे लेकिन ये भूल गए थे कि इनकी बूड़ी हड़ियों में अब रस खतम हो चुका है एनिवे जब इन्होंने जम्प लगाया तो इनका बैलनस आउट हो गया और ये सीधा पूल की एज़ पर जा लगे वेल आप ये सीन दे जो आप दिख रहे हैं इसमें भी एक अंकल पॉंड के उपर से जम्प लगा कर गुजरना चाते थे अनफॉर्शनेटली जब इन्होंने जम्प लगाया तो ये बुरी तरह फेल हो गया और ये पानी में गेर कर पूरी दुनिया के सामने रुस्वा हो गई मजगी बात ये ह बाहर निकल कर ऐसे खड़े होगे जैसे कुछ हुआ ही ना हो ये सीन सच में देखने लाइक था नमटू दूस्टो दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको कोकिंग यानि काना बनाने का शौक होता है और कई लोग सिर्फ काना खाने के शौकीन होते हैं लेकिन अब एक तीसरी नसल भी इंटरड्यूस हो चुकी है जिनको ना काना बनाने का शौक है और ना ही खाने बलके ये लोग सिर्फ worth आ कर cooking की विडियोज बनाते हैं ये जो विडियो आप देख रहे हैं ये भी इने हमेंसे एक है ये भाई साब अंड़ा fry करकी इसकी विडियो बना रहे थी इसने पहले अंडा बनाया और फिर इसे flip करकी action मारना शुरू कर दिया मज़े की बात ये है कि ये फ्राइपैन को छोड़कर कैमरी की तरफ देख रहा था और उपर से ये स्लो मोशन में वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था वेल इसका ये फूड स्टंट बुरी तरह फेल हो गया और वो गरम फ्राइड एग इसके हाथ पर गिर गया जब गरम अंडा इसके हाथ पर गिरा तो इसका फेस रियक्शन देखने लाइक था ये सच में हमाकत है नमर वन दोस्तो आम तोर पर जब बारिश होती है तो हम चटरी लेकर पानी से बचने की खोशिश करते हैं कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि अचानक बारिश का मौसम बन जाता है और चटरी अवेलेबल नहीं होती ऐसी सिचुईशन में ना चाते हुए भी कई लोगों को बारिश में बीग कर जाना पड़ता है लेकिन कुछ लोगों को अपने कपड़े इतने अजीज होते हैं कि वो बारिश से बचने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक शक्स ने बारिश से बचने के लिए अपनी पूरी बाड़ी पर शापर पहन लिए सीरियसली इसे देकर ऐसा लग रहा था जैसे कचरा ड्रम से निकल कर वाग करना शुरू हो क्या हो सोचने की बात ये है कि इसने इतने बड़े शापर लिए कहां से होंगे एनिवे जो भी हो इसका ये शापर वाला जुगार वाके ही में प्रो था